Welcome back to Working Thoughts. आज इस वीडियो में रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आने वाले सभी एग्जाम्स में हेल्पफुल होंगे। पहला क्वेश्चन सिलोजिज्म का है। इसमें कह रहा है कि ऑल नोटबुक्स आर स्टेशनरी, ठीक है, सभी नोटबुक क्या है, स्टेशनरी है। ये मान लेते हैं नोटबुक है। अब नोटबुक में क्या है कि सभी नोटबुक जो है क्या है, स्टेशनरी है, ये आ गया। दूसरा क्या कर रहा है, सम स्टेशनरीज आर पेंसिल। सम कर रहा है तो कुछ स्टेशनरी का कुछ पार्ट जो होगा वो किस में आएगा, ये पेंसिल में आएगा। नेक्स्ट थर्ड के स्टेटमेंट ये क्या बोल रहा है, all pencils are correct costly. देखो सभी पेंसिल जो है कॉस्टली है, यानी कि सभी पेंसिल क्या होगा, कॉस्टली होगा, तो ये यहाँ पर हो जाएगा। तो अब कंक्लूजन क्या कह रहा है कि ऑल नोटबुक्स आर पेंसिल, सभी नोटबुक क्या है, पेंसिल है। ये देखिए नोटबुक का एरिया जो है ये कहाँ है, नोटबुक का एरिया अगर ध्यान से देखेंगे तो नोटबुक का एरिया क्या है, ये वाला है नोटबुक का एरिया, ठीक है, यही वाला है ना। और पेंसिल्स पूछ रहा है तो पेंसिल का एरिया कहाँ है, ये वाला पेंसिल का एरिया यहाँ से यहाँ तक का ये वाला है। अब देखिए नोटबुक कहाँ है और पेंसिल कहाँ है, ठीक है, तो नोटबुक और पेंसिल में तो कोई रिलेशन ही नहीं है, बिल्कुल अलग-अलग ये अगर देखेंगे तो है। यानी कि और यहाँ कंक्लूजन में क्या दिया गया है कि सभी नोटबुक क्या है, पेंसिल है, तो, तो ये गलत हो गया ना, ठीक है। तो पहला वाला कंक्लूजन क्या है, गलत है। अब क्या करेंगे, नेक्स्ट वाला को देखते हैं, ठीक है, ये क्या हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट देखते हैं कि ऑल स्टेशनरीज आर कॉस्टली, ठीक है, सभी स्टेशनरी क्या है, कॉस्टली है। अब देखिए स्टेशनरी के एरिया ये वाला है, ठीक है, और कॉस्टली का एरिया ये वाला है, यानी कि ये बीच में है, ये पोर्शन कुछ है जो स्टेशनरी और कॉस्टली का कॉमन है, यानी कि कुछ स्टेशनरी का पार्ट जो है वो क्या है, कॉस्टली में आता है। पूरा पूरा तो स्टेशनरी कॉस्टली के अंदर नहीं है। तो ये वाला जो है यहाँ पर लेकिन दिया है सभी स्टेशनरी क्या है, कॉस्टली है, लेकिन यहाँ पर अगर रहता ऑल के जगह में सम, सम स्टेशनरीज आर कॉस्टली तो सही हो जाता, लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, ऑल स्टेशनरीज आर कॉस्टली, सभी स्टेशनरी क्या है, कॉस्टली है, ये गलत है। इसलिए यहाँ पर दो, दोनों कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि select the combination of letters that when sequentially placed in the gap of the given letter series will complete the series. ये एक जो है क्या है, लॉजिकल सीरीज है, ठीक है, ये क्या है, लॉजिकल सीरीज है। और ठीक है, इसमें क्या करते हैं कि जितना भी लेटर और फिल इन द ब्लैंक्स हम गिन लेते हैं। यहाँ पर आप गिनिएगा तो कितना होगा, बारह होगा।
जब ये बारह है तो इसको अगर हम ग्रुपिंग करेंगे, अगर तीन तीन का ग्रुप करेंगे तो कितना ग्रुप बनेगा, चार ग्रुप बनेगा। और दूसरा ये भी ले सकते हैं, और चार चार को ग्रुप करेंगे तो कितना ग्रुप बनेगा, तीन ग्रुप बनेगा, ठीक है। तो यही दोनों में से कोई आंसर होगा, यहाँ पर रिपीटेशन के आधार पर भी आंसर होगा। देखिए कैसे है। अब पहले हम तीन तीन का ग्रुप करके देख लेते हैं। तीन का ग्रुप देखिए यहाँ कर लिए, तीन का ग्रुप यहाँ कर लिए, अब तीन का ग्रुप यहाँ कर लिए, यहाँ कर लिए। ये देखिए सी से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर, लेकिन इधर सी एक लेटर के बाद है, थोड़ा सा ये गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। फिर आगे जाएंगे तो यहाँ देखिए लास्ट वाले में आर से स्टार्ट हो रहा है, सभी जो है सी से स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। जब इसको फिल इन द ब्लैंक करेंगे तो रिपीटेशन के आधार पर हम करते हैं, सभी सी से स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन कहीं पर आर पर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ देखिए लास्ट में एंड हो रहा है ओ से, इधर जी से, इसलिए थोड़ा सा ये क्या है, प्रॉब्लमेटिक हो रहा है। अब हम क्या करेंगे कि इसको चार चार का ग्रुप बना के देखेंगे। पहला वाला जो है फेल कर रहा है, ठीक है। अब चार का ग्रुप बना के देखेंगे तो ये यहाँ पर हो गया, सी से स्टार्ट ये भी हो जाएगा, ये भी यहाँ पर होगा। ये देखिए चार का ग्रुप हो गया तो एक, दो और तीन, तीन ग्रुप बन गया। वही वाला चार का ग्रुप लिए थे तो तीन ग्रुप बनेगा, ठीक है ना। अब देखिए क्या है, अब यहाँ पर क्या भराएगा आप बताइए। यहाँ पे जो भराएगा ये क्या भराएगा, जैसे ये सी से स्टार्ट, सी से स्टार्ट हो रहा है, देखिए ये पहला सी है, दूसरा यहाँ सी है, तीसरा जो इस प्लेस पर यहाँ क्या दे देंगे, सी दे देंगे, ठीक है। अब देखिए सी के बाद सेकंड में यहाँ पर आर है तो यहाँ भी क्या दे देंगे, आर दे देंगे इस ब्लैंक में, ठीक है, सी और ओ के बीच में। और यहाँ देखिए एंड हो रहा है जी से, तो जी जो है यहाँ पर दे दिए, ये जी दे दिए। उसके बाद जो है जी के पहले क्या है, ओ है, तो यहाँ पर ओ दे दिए। यहाँ भी जी के पहले क्या है, ओ है, तो यहाँ ओ दे दिए। यानी अगर पूरा अगर भराएगा तो आर से स्टार्ट होगा, आर से स्टार्ट होगा तो ये वाला कैंसिल, ये वाला कैंसिल, ये दोनों। और एंड किस पे हो रहा है, एंड देखिए यहाँ पर ओ है, एंड लास्ट में ओ, ओ वाला है, यहाँ जी है, तो ये भी गलत हो जाएगा, तो ये भराएगा आर जी ओ सी ओ। यहाँ देखिए पहला है आर, फिर दूसरा हुआ है जी, फिर तीसरा है ओ, फिर चौथा है सी और फिर हो गया ओ। तो दूसरा वाला जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या भरा गया, यहाँ भरा जाएगा यही वाला आर जी ओ सी ओ, यहाँ भरा गया आर, यहाँ भरा जी, यहाँ भरा गया ओ, यहाँ भरा गया सी और यहाँ भरा गया ओ, ठीक है। तो इस टाइप से इस सीरीज़ को कंप्लीट किया जाता है।
फिर से सिलोजिज्म का एक क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि ऑल के आर एच, सभी के क्या है, एच है। तो यहाँ पर देखिए सभी के क्या होगा, एच होगा, यानी सभी के का जो है एच के अंदर में आ जाएगा। नेक्स्ट क्या है, no S is K, no S is K, यानी कि ये वाला नो एस इज के मतलब के का कोई भी जो आदमी एस में नहीं जाएगा। नो एस इज के का मतलब क्या हो गया कि के और एस में किसी तरह का भी हो संबंध नहीं होगा, ठीक है। हर हाल में ना तो के का कोई व्यक्ति एस में जाएगा, ना ही एस का कोई व्यक्ति भी जो है के में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ एक बात याद रखना है हमेशा कि अगर मेरा स्टेटमेंट अगर पॉजिटिव होगा तो उसका कंक्लूजन भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर कंक्लूजन नेगेटिव दिया है तो डायरेक्टली हम उसको काट देंगे, ठीक है। अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो कंक्लूजन भी हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर नेगेटिव दिया हुआ है तो डायरेक्टली हम उसको कट कर देंगे। अगर क्या है कंक्लूजन मेरा, स्टेटमेंट मेरा क्या है, नेगेटिव है, तो कंक्लूजन मेरा क्या होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है। तो ये बात याद रखना है। अब देखिए दूसरा है पॉसिबिलिटी का कभी-कभी केस आता है, ठीक है। तो जो चीज़ के लिए हंड्रेड परसेंट श्योर है हम, उसका पॉसिबिलिटी क्या होगा, नहीं होगा, ठीक है। जैसे अगर दिया कि <clears throat> मान लीजिए ऑल के आर एच, यहाँ पर दिया हो ऑल के आर एच, ठीक है, सभी के क्या है, एच में है, और कहीं पर दिया हुआ है कि all K R H is a possibility, तो जो चीज़ हंड्रेड परसेंट मतलब श्योर है हम, तो क्या उसमें शक रहेगा, नहीं रहेगा, ठीक है। तो जिसके लिए हम हंड्रेड परसेंट श्योर है उसका पॉसिबिलिटी क्या होगा, हमेशा गलत होगा, लेकिन जिसके लिए श्योर हम नहीं है उसका पॉसिबिलिटी क्या होगा, कुछ बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर केस देखें तो यहाँ पर ऑल के आर एच दिया हुआ है और नो के आर एस। अब स्टेटमेंट में देखते हैं, पहला दिया है कि नो के इज़ एस, बात एक ही है। अगर बोल रहा है कि नो एस इज़ के, तो इसका मतलब नो के इज़ एस, तो ये क्या है, बिल्कुल सही होगा। सिंपल सी बात है, के और एस में आना जाना होगा ही नहीं, ना तो के का कोई व्यक्ति एस में जाएगा, ना ही एस का कोई व्यक्ति जो है के में आएगा। तो पहला वाला क्या है, सही है। दूसरा क्या है कि ऑल एच आर के, देखिए ऑल एच आर के, जब भी इस तरह का स्टेटमेंट दिया रहेगा कि ऑल के आर एच, तो इसको अगर रिवर्स में लेंगे तो इसका जो है ऑल एच आर के क्या होगा, हमेशा गलत हो जाएगा, ठीक है। ऑल के आर एच, तो इसका कंक्लूजन हम क्या बना सकते हैं कि सम एच इज के। और यहाँ पर देखिए तो देखिए ऑल एच आर के, देखिए ऑल यहाँ से दिया हुआ है, ऑल जो है यहाँ पर स्टेटमेंट में अगर देखिएगा कि ऑल के इज़ एच, के जो है ये एच के अंदर है, ठीक है, ठीक है ना, लेकिन ये पार्ट जो है बाहर वाला के में है क्या, नहीं है, यानी कि ऑल एच आर के तो नहीं बोलेंगे, लेकिन के का जो पार्ट है ये एच के अंदर में है, ठीक है, के का ये पार्ट क्या है, एच के अंदर में है, यानी कि हम कह सकते हैं कि some part of H is K. ये जो के है, के का पार्ट, ये तो भी तो एच का ही पार्ट है, यानी कि क्या हो जाएगा यहाँ पर, अगर यहाँ सम रहता, सम एच आर के, तो ये क्या होता, सही हो जाता, लेकिन इस कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यानी आपको याद रखना है कि ऑल के आर एच अगर दिया है तो इसको भी देगा, तो ऑल के आर एच मतलब सम एच आर के आप लिख सकते हैं, ठीक है, यही कंक्लूजन हमेशा सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर select the missing number from the given responses, ठीक है, यहाँ पर लूप संख्या ज्ञात करना है। तो देखिए ये यहाँ पर क्या है कि तीन यहाँ कॉलम है, रो क्या है, चार है। तो हम इसको क्या करेंगे, पहले रो वाइज सॉल्व करके देखेंगे, बाद में इसको कॉलम वाइज भी सॉल्व करके देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कैसे कर सकते हैं। अगर हम रो वाइज देखते हैं तो कौन-कौन सा इसमें ट्रिक लगेगा। यहाँ पर देखिए अगर तीन और छः को जब हम ऐड कर देते हैं तो नौ आएगा, आठ और चार को ऐड करते हैं तो बारह आ जाएगा। लेकिन इस केस में आप देखिए बारह और छः अट्ठारह, लेकिन यहाँ कितना है, नौ है, इसलिए ये वाला क्या होगा, ये तो ट्रिक लगेगा नहीं, पहला ट्रिक फेल कर गया। दूसरा क्या है, देखिए तीन गुना छः बटा दो कर देते हैं, छः तीन अट्ठारह बटे दो नौ हो गया। आठ गुने चार कितना हो गया, बत्तीस, और बत्तीस बटे चार कितना होना चाहिए, आठ होना चाहिए, ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये भी गलत हो गया। अब देखिए क्या है, नौ में छः अगर चला गया, ऐसे करेंगे, नौ में छः चला गया तो कितना होगा, तीन होगा। बारह में छः चला गया तो, बारह में नौ चला गया तो कितना होगा, यहाँ देखिए ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें आप क्या कीजिए, जब इस तरह का गलत आने लगा तो हम इसको कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। अब देखिए क्या है कि पहला कॉलम को अगर लें तो यहाँ पर देखिए तीन और आठ को गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा, चौबीस, और चौबीस को जब आप चार से डिवाइड दीजिएगा तो आप कितना आंसर छः आ जाएगा।
ठीक है। तो उसी तरह दूसरे कॉलम की बात करेंगे तो दूसरा में क्या हो जाएगा, इसी तरह छः और चार को क्या करेंगे, गुना करेंगे, ठीक है। और ये भी कितना, चौबीस, और इसको दो से भाग देंगे तो ये कितना, बारह आ जाएगा, यानी ये फॉलो कर रहा है। तो इसमें क्या करना है कि कॉलम वाइज लेना है, ठीक है, और पहला और दूसरा को क्या करना है, गुना करना है, और थर्ड वाले से भाग दे के ये रिजल्ट आ जाएगा। उसी तरह इसमें करते हैं लास्ट कॉलम में नौ गुने क्या कर दिए, बारह, और फिर हम क्या करेंगे, इससे भाग देंगे, ठीक है, इस वाले से भाग दिए और रिजल्ट कितना आ जाना चाहिए, नौ आना चाहिए। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको जो है आपस में रिप्लेस कर देंगे अगर इधर से करेंगे तो, ठीक है। यानी यहाँ पर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह नौ और नौ कैंसिल, और आंसर कितना हो जाएगा, बारह। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा मेरा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कोई दिक्कत, अगर कोई प्रकार का दिक्कत होगा तो कमेंट आप ज़रूर करें, ठीक है। ये जो है ये कथन और धारणा का क्वेश्चन है। जैसे कथन में कहा गया है कि सप्ताह में पाँच कार्य दिवस होने से कर्मचारियों का जो है तनाव कम होगा। एक बात याद रखना है, कथन और धारणा में क्या है, ठीक है, स्टेटमेंट अजम्पशन में, स्टेटमेंट में जो भी बातें दी गई है उसको हंड्रेड परसेंट आपको जो है सही मान के चलना है, ठीक है, और उसी के बिहाफ पर क्या रिएक्ट करना है, मतलब उसी के बिहाफ पर एजम्पशन करना है, कुछ भी अपने मान से नहीं मानना है, ठीक है। तो यहाँ सप्ताह में पाँच कार्य दिवस होने से कर्मचारियों का तनाव कम होगा, मतलब तनाव बिल्कुल ही कम होगा, ठीक है, कम होना ये सही है। कर्मचारी हमेशा व्यक्तिगत समस्याओं की वजह से परेशान होते हैं। एजम्पशन में अगर जो है ओनली दिया रहे या फिर हमेशा दिया रहे, मतलब ऑलवेज दिया रहे, ठीक है, तो ये जो है बिल्कुल गलत होगा। और ऐसे भी धारणा जो है इस जो कथन कहा गया है कार्य दिवस पाँच दिनों होने से संबंधित नहीं है, तो पर्सनल प्रॉब्लम हो गया, ठीक है, इसलिए गलत हो गया। दूसरा धारणा में क्या दिया है, पाँच कार्य दिवस सप्ताह नया वैश्विक रुझान है, ये हो सकता है, ठीक है, तो दूसरा वाला सही होगा, यानी कि only two implicit, only assumption two क्या होगा, इम्प्लिक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ब्लड रिलेशन का है। इसमें एक एक्सप्रेशन दिया है और जो सिंबल उसमें यूज़ किया उसका मीनिंग दिया गया है। जैसे यहाँ पर दिया गया है कि सी परसेंट डी का मतलब क्या है, सी डी की माँ है। डॉलर का अर्थ क्या दिया गया है, सी डॉलर डी का अर्थ है सी डी का जो है पत्नी है, और सी एंड डी का मतलब क्या है, सी डी का जो है दामाद है। तो ये एक्सप्रेशन का अर्थ क्या होगा, पहले हम क्या करते हैं इस एक्सप्रेशन को लिख लेते हैं। डब्लू हो गया, परसेंट हो गया, फिर क्या हो गया आपका एक्स हो गया, फिर क्या है यहाँ पर डॉलर है, फिर यहाँ पर क्या है वाई है, और यहाँ पर क्या है एंड है, और फिर क्या है जेड है। तो यहाँ पर देखिए परसेंट का मतलब यहाँ क्या दिया गया है, परसेंट का अर्थ क्या दिया गया है, माँ दिया गया है, ठीक है, माँ। तो ये देखिए क्या हो गई, माँ हो गई, ठीक है, ये क्या हो गया, माँ हो गया। और दूसरा डॉलर का अर्थ क्या हो गया, ये पत्नी हो गया, ठीक है, ये क्या हो गई, पत्नी हो गई। और यहाँ जो एंड है इसका अर्थ क्या हो गया, दामाद हो गया, दामाद हो गया, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको हमेशा इस टाइप के एक्सप्रेशन में क्या करेंगे, राइट टू लेफ्ट चलेंगे, पीछे से आगे चलेंगे और खुद पीछे जो है खुद को रखेंगे और फिर खुद से अगर रिलेशन को कंपेयर करेंगे तो आसानी से निकलेगा। जैसे कि हम बताते हैं इसमें क्या करना है, ठीक है, तो इधर से चलना है। तो आप देखिए मान लीजिए जेड के जगह पे हम हैं तो क्या है, तो यहाँ कह रहा है कि ये जो जेड है ये मान लीजिए हम हैं, तो ये मेरा कौन हो गया, दामाद हो गया। ये मेरा क्या हो गया, दामाद हो गया। दामाद का पत्नी मेरा कौन हो गया, बेटी हो गया। दामाद का जो पत्नी हो गया मेरा बेटी हो गया, ठीक है। और मेरी बेटी का जो माँ हो गई, ठीक है, जो मेरी बेटी की जो माँ हो गई वो मेरी कौन हो गई, पत्नी हो गई ना। जो बेटी का जो मेरी माँ हो गया वो कौन हो गया, मेरा पत्नी हो गया। समझ में आ गया। तो डब्लू कौन है, मेरी पत्नी है। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछ रहा है, ठीक है, डब्लू कौन हो गया, पत्नी हो गया, तो हम उसका कौन हो गए, पति हो गए। यानी डब्लू क्या हो गया, एक फीमेल है, और ये जेड क्या हो गया, एक मेल है, ठीक है। यानी डब्लू पत्नी हो गई और जेड क्या हो गया, पति हो गया। तो वाइफ हस्बैंड का रिलेशन है इसमें। तो डब्लू कौन हो गई, एक वाइफ हो गई, और ये कौन हो गया, जेड हस्बैंड हो गया, ठीक है ना, ये याद रखना है। तो यहाँ पूछ रहा है क्या डब्लू और जेड के बीच में, तो यहाँ देखिए डब्लू जेड के पुत्र की पुत्री है, तो ये वाला तो गलत हो गया, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, पति पत्नी का रिलेशन है, तो पति पत्नी का रिलेशन ये भी नहीं है। यहाँ पर देखिए ये सी और डी में हो जाएगा। यहाँ पर देखिए डब्लू क्या है, पत्नी है जेड की, ठीक है, डब्लू क्या है, पत्नी है जेड की, यानी कि जेड जो है डब्लू की पत्नी है। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, करेक्ट होगा। इसको जो है दूसरे वे में भी बना सकते हैं। एक तो वे ये हो गया, दूसरा हो गया क्या कि परसेंट का अर्थ क्या हो गया कि पत्नी हो, माँ हो गई, सी डी की माँ है, यहाँ पर लिखिए आप सी डी की माँ है, तो इसी में इसको आप चलेंगे, परसेंट का अर्थ क्या हो गया, डब्लू जो है एक्स की माँ हो जाएगी, ठीक है। तो डब्लू क्या हो गया, एक्स की माँ हो गई, यानी ये फीमेल हो गया। फिर एक्स डॉलर वाई का अर्थ क्या हो गया, यहाँ पर जैसे डॉलर दिया गया, सी डॉलर डी का अर्थ सी जो है डी की पत्नी है, उसी तरह एक्स डॉलर वाई का अर्थ क्या हो गया, एक्स जो है वाई का पत्नी है, ठीक है। एक्स क्या हो जाएगा, वाई का पत्नी हो जाएगा, यानी ये जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, फीमेल हो गई, और ये क्या हो गया, मेल हो गया। उसके बाद क्या बोल रहा है कि वाई जो है एंड जेड, तो यहाँ पर देखिए सी एंड डी का अर्थ क्या हो गया, सी डी का दामाद है, यानी वाई जो है और जेड का क्या हो जाएगा, दामाद हो जाएगा। तो वाई जेड का दामाद हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, जेड जो हो गया ये कौन हो जाएगा, वाई का सास हो गया। वाई का सास होने, वाई का क्या हो जाएगा, सास भी हो सकता है, ससुर भी हो सकता है। चूँकि सास कौन है, डब्लू है, यानी कि ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, ससुर हो जाएगा, ठीक है। तब ना वाई जो है जेड, वाई का क्या हो गया, ससुर हो गया, डब्लू क्या हो गया, वाई का सास हो गई, ठीक है। जब यहाँ पर स्टेटमेंट जैसे वाई एंड जेड है, यानी वाई का जो है, जो वाई है जेड का दामाद है, इसका मतलब क्या हो गया कि हम नहीं कह सकते हैं इस स्टेटमेंट से केवल कि जेड जो होगा सास होगा वाई का कि ससुर होगा, लेकिन यहाँ पर जैसे देखेंगे तो ऑलरेडी एक फीमेल जो है है वाई की जो पत्नी है उसकी माँ वाई का कौन हो गया, सास हो गया, यानी ऑलरेडी फीमेल है, तो एक फिर भी कह रहा है कि जेड जो है वो कौन है, वाई का क्या हो जाएगा, क्या ससुर हो जाएगा। तो यहाँ से स्टेटमेंट क्या मेरा क्लियर होता है कि नहीं, बिल्कुल हो जाएगा। तो यहाँ पर से भी देख सकते हैं कौन स्टेटमेंट सही है, वाई जेड का पुत्र की पुत्री है और डब्ल्यू और जेड के बीच में क्या पति पत्नी का यहाँ से भी रिलेशन है, इसलिए गलत हो गया। ये पुत्री का तो रिलेशन है ही नहीं। ये जो है यहाँ देखिए प्लस है और यहाँ माइनस है, इसका मतलब क्या हो गया, जेड जो है डब्ल्यू का क्या हो जाएगा, पति हो जाएगा। तो option number D correct answer होगा। तो दोनों साइड से जो है हम देख सकते हैं, पहले वाला भी और दूसरा वाला भी, लेकिन बहुत सारा केस में पहला वाला आसान होता है, ठीक है। ये थे important questions. Thanks for watching working thoughts. अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.